नमस्कार, About India चैनल में मैं anilkeshri आपका स्वागत करता हूं। About India चैनल का वास्तविक उद्देश्य भारत की संस्कृति, भारत के विरासत से आज की युवा पीढ़ी को परिचय कराना है। और इसके अंतर्गत आज हम लोग अपने चैनल पर एक नया प्लेलिस्ट जोड़ रहे हैं और वह प्लेलिस्ट है भारतीय चित्रकला के बारे में। तो निश्चित है कि चित्रकला के बारे में डिमांड भी आ रही थी, कई जो है वह जो हमारे दर्शक हैं वह चित्रकला के बारे में जानना चाह रहे थे और चित्रकला के बारे में कह रहे थे कि अभी तक हम लोगों ने चित्रकला को क्यों नहीं इंट्रोड्यूस किया है। तो निश्चित है कि चित्रकला इंट्रोड्यूस होना भी चाहिए था और इसलिए जो है आज हम लोगों ने चित्रकला को इंट्रोड्यूस किया है। और इसके अंतर्गत जो पहली श्रृंखला हम लोग लेकर आए हैं वो निश्चित है कि चित्रकला को इंट्रोड्यूस किया तो पहले भारतीय चित्रकला का विकास, हम लोग इसी पर जो है वह एक वीडियो बना रहे हैं। तो आइए भारतीय चित्रकला का विकास, इस पर हम लोग जो है वह देखने का प्रयास करें कि क्या है। अब देखिए चित्रकला है क्या, तो चित्रकला वास्तव में जो है वह भाव की अभिव्यक्ति का माध्यम होता है। यानी जैसे भाषा है तो मान लीजिए भाषा में हम लोग जो है वह किसी को प्यार से जो है वह पुकारते हैं तो उसमें जो है वह भाव होते हैं, किसी को गुस्से से पुकारते हैं तो उसमें भाव होते हैं, किसी को जो है वह क्रोध से पुकारते हैं तो भाव होते हैं, किसी को चिल्लाकर पुकारते हैं तो भाव होते हैं। तो ये सब भाव हैं। ऐसे ही जब भाषा का विकास नहीं हुआ था, यानी भाषा का विकास का मतलब है कि ये मानव समाज में जब भाषा का विकास नहीं हुआ था तो लोग जो है वह कैसे अपनी बातों को जो है वह व्यक्त करें। तो लोग अपनी बातों को व्यक्त जो करते थे वह जो है ऐसे ही चित्रों के माध्यम से व्यक्त करते थे। और वास्तव में भारत में या भारतीय समाज में जितने भी चित्र कला हैं, यानी संगीत कला हो या मूर्ति कला हो या जो आ, हम लोग कहें वास्तुकला हो, किसी भी प्रकार की कला, हर कला में सबसे पहले कला का विकास अगर हुआ है कुछ तो वह है चित्रकला का। यानी जितने भी सांस्कृतिक कलाएं हैं उन कलाओं में सबसे पहला विकास है वह चित्रकला का विकास है वह होता है। और भारत में चित्रकला का विकास जो है वह इसमें भाषा के पहले, क्यों? क्योंकि इसमें संचार का यह माध्यम था। भाषा के पहले ही जब वह संचार का अगर कोई माध्यम था तो वह था क्या? चित्रकला। अब चित्रकला जो है वह भाषाओं का विकास जो है वह अगर नहीं हुआ है उस समय से है तो इसका मतलब है कि निश्चित तौर पर हम लोग प्री हिस्टोरिक में देख सकते हैं, प्रागैतिहासिक कालों में भी देख सकते हैं, यानी पाषाण काल में भी जो है वह हम लोग ऐसे चित्रकला का विकास जो है वह देख सकते हैं। और उन पाषाण काल के जिसमें भारत में ऐसी चित्रकलाओं का जो है वह हमें प्रमाण प्राप्त हुए हैं, उनमें अगर हम लोग देखें तो उसमें एक नाम जो है वह आता है भीमबेटका, जो माना जाता है कि लगभग 12,700 ईस्वी पूर्व के समय का जो है वह भोपाल के निकट जो है वह स्थित है, जहां पर चित्रकला जो है वह प्राप्त होती है।
एक है मंगरबानी। तो मंगरबानी हरियाणा में जो है वह अरावली की पर्वत श्रृंखला में, और यह दस हजार ईस्वी पूर्व में यहाँ पर भी चित्रकला जो है वह प्राप्त होती है। फिर मिर्जापुर में, मिर्जापुर में जो है वह लगभग दस हजार ईस्वी पूर्व से लेकर पांच हजार ईस्वी पूर्व तक सब पाषाण काल है। इसमें भी जो है वह हमें उत्तर प्रदेश जो है वह में है, तो यहाँ भी हमें चित्रकला का जो है वह विकास देखने को मिलता है। इसके बाद जो है वह हम लोग योगी माथा या गुडा हांडी की बात करें जो उड़ीसा में जो है वह है, यहाँ पर भी लगभग दस हजार ईस्वी पूर्व, दस हजार वर्ष ईस्वी पूर्व जो है वह पुरानी जो है वह चित्रकलाएं जो है वह मिलती हैं। और जो है वह एक है पेडेयन घल और या कोम्बई काहू या किलवलाई, ये जो है वह तीनों स्थल जो है वह कहाँ है, तमिलनाडु में है। और यहाँ पर भी हमें जो है वह लगभग तीस हजार से लेकर दस हजार वर्ष पुराने जो है वह चित्रकलाओं का प्रमाण प्राप्त होता है। इसका मतलब है कि भारत में निश्चित है कि मानव जो है वह जब पाषाण काल में भी रहता था तभी से जो है वह चित्रकलाएं जो है वह भारत में विकसित थी। और ये चित्रकलाएं वास्तव में कहां विकसित थी, तो ऐसी प्राचीन काल की चित्रकलाएं जो है वह दरअसल गुहाओं में, क्यों? क्योंकि मानव जो है वह गुहाओं में निवासित था और गुहाओं में निवासित है। अब सोचिए कि जैसे ठंड का दिन है या जो है वह बारिश का दिन है, तो वर्षा हो रही तो कई दिनों तक मानव गुफा में ही है, और मानव जो है वह गुफा में है तो वह करेगा क्या? तो निश्चित है कि कुछ न कुछ जो है वह कोई कार्य करेगा। तो ऐसी स्थिति में गुफाओं की दीवारों पर उसने जो है वह चित्र उकेर दिए। और वह चित्र कैसे उकेर दिया, तो पत्थरों की सहायता से पत्थरों के ऊपर चित्र उकेर दिया। हम लोग देखने का प्रयास करेंगे कि ऐसे चित्र जो है वह कैसे जो है वह होते थे। तो ये देखिए, ये भीमबेटका के जो है वह रॉक painting है जिसको हम लोग देख सकते हैं। ये रॉक painting है जिसमें जो है वह शिकार का जो है वह दृश्य जो है वह देखा देखने को मिल रहा है। इसके बाद जो है वह यह भी जो है वह भीमबेटका है का है जिसमें एक जानवर की जो है वह चित्र जो है वह को पत्थर पर जो है वह बनाया गया है। इसके बाद ये भी जो है वह रॉक painting जो है वह है, जो जानवर का चित्र है, एक गाय है और उसका बछड़ा जो है वह उसका दूध पी रहा है, यह भी जो है वह एक चित्र के रूप में प्रदर्शित जो है वह किया गया है। इसके बाद फिर से जो है वह एक शिकार का मानव है, मानव समूह जो है वह शिकार जो है वह कर रहा है और कुछ जो है वह कृषि कार्य भी जो है वह हो रहे हैं। ये भी रॉक painting के में जो है वह दर्शाने का प्रयास किया गया है। यानी वो अपने दिनचर्या को दर्शाते हैं और इससे जो है हम लोगों को निश्चित तौर पर उस समय के कुछ इतिहास के बारे में भी पता चलता है कि मानव जो है वह क्या करता था और क्या करने की क्षमता जो है वह रखता था। ये सब भी इस चित्रकला के माध्यम से जानकारी प्राप्त होती है। किन किन रंगों का प्रयोग करता था और वो रंग जो है वह कैसे बनते होंगे, इन सब का अनुमान किया जा सकता था। अब देखिए, प्रागैतिहासिक काल की बात करें हम तो उसी इतिहास में हम लोगों को सिंधु घाटी सभ्यता भी जो है वह हमें प्राप्त होती है। हालांकि सिंधु घाटी सभ्यता तकनीकी दृष्टिकोण से आद्य इतिहास का जो है वह काल है, यानी कि जो है वह उसको अभी लिपि जो है वह का विकास हो चुका था, लेकिन लिपि पढ़ी नहीं जा सकी थी।
तो हम लोग जो है वह सिंधु घाटी सभ्यता की जो है वह बात करें, यानी हम पाषाण काल से आगे बढ़ते हैं हम जब नवपाषाण काल के बाद, तो निश्चित है सभ्यताओं का विकास होता है और सभ्यताओं का विकास में सबसे पहली जो है वह प्राचीनतम सभ्यता जो भारत में विकसित हुई वह सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता का विकास जो है वह एक अपने आप में जो है वह प्रक्रिया जो है वह कहा जाए तो लंबी प्रक्रिया रही है, लेकिन इसका जो मैच्योर फेज है वो मैच्योर फेज, तो मैच्योर फेज का जो काल माना जाता है वो 2750 बीसी से लेकर 1750 बीसी के आसपास जो है वह माना जाता है, ये मैच्योर जो है वह फेज। अब इस मैच्योर फेज के दौरान जो है वह इसमें हमें चित्रकला देखने को मिलती है और बहुत तरह की चित्रकलाएं देखने को मिलती हैं, जिसमें जो है वह हम लोग मृदभांडों के ऊपर चित्रकला मिलती है, तो मूर्ति मूर्तियों के ऊपर चित्रकला मिलती है, और साथ साथ उनकी जो लिपि थी वो लिपि स्वयं जो है वह भाव चित्रात्मक थी, यानी उन्होंने उनकी जो स्क्रिप्ट थी जिसे अभी तक नहीं पढ़ा जा सका है वह स्क्रिप्ट भी भावचित्रात्मक थी। इसका मतलब है चित्रों का प्रयोग जो है वह से इस समाज के लोग जो है वह बेहतर ढंग से परिचित थे, इस समाज के लोग बेहतर ढंग से परिचित थे। इसके बाद हम लोग जब वैदिक काल में एंटर करते हैं तो वैदिक काल में भी हमें चित्रकला जो है वह देखने को मिलती है और इसका दो प्रत्यक्ष उदाहरण जो है वह हमें, एक तो चित्रित धूसर मृदभांड जिसे हम पेंटेड ग्रे वेयर भी कहते हैं, तो पेंटेड ग्रे वेयर जो है वह के जो हमें पॉटरी मिले हैं, मृदभांड मिले हैं, उसमें हम लोगों को चित्रण जो है वह मिलता है, उसमें चित्र जो है वह उकेरे हुए हैं, एक ये। दूसरा जो है वह जो ज्यामितिक जो है वह चित्र जो है वह मिलती है और खास करके यज्ञ वेदी, उस समय हवन किए जाते थे और वैदिक काल में हवन जो है वह एक बहुत बड़ी परंपरा थी, लेकिन हवन वेदी भी जो है वह अपने आप में अलग अलग आकृतियों में बनाई जाती थी और साथ साथ उस हवन वेदी के चारों तरफ और हवन वेदी के ऊपर भी अलग अलग ज्यामितिक आकृतियों के द्वारा जो है वह उसकी साज सज्जा की जाती थी और ये जो ज्यामितिक आकृतियां थी यह जो है वह दरअसल चित्र जो है वह के रूप में, जैसे अब मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग जो है वह एक ये जो है वह एक एक ड्राइंग किया हमने और इस ड्राइंग को जो है वह हमने जो है वह यहां इस प्रकार जो है वह, तो अब इसमें हमने जो है वह इसमें किया क्या, तो एक्चुअल में सारे के सारे ज्यामितिक जो है वह चित्रों को जो है वह हमने प्रस्तुत कर दिया और एक चित्रकला जो है वह बन गई, यानी एक पैटर्न जो है वह का विकास हो गया और ये ज्यामितिक जो है वह सारी ज्यामितिक, क्यों? क्योंकि डॉट बनाया गया ज्यामितिक है, स्ट्रेट लाइन बनाया गया ज्यामितिक है और ट्रायंगल बनाया गया यह भी ज्यामितिक है, तो इसका मतलब है सब ज्यामितिक है और एक पैटर्न का विकास हो गया। अब आते हैं हम लोग देखिए जो है वह ये हम लोग को उस समय की जो भाव चित्रात्मक लिपि है, इस लिपि को जो है वह हम लोग लिपि को देख सकते हैं। ये लिपि जो है वह सिंधु घाटी सभ्यता की जो है वह यह लिपि है।
जो भाव चित्रात्मक थी। और ये सिंधु घाटी सभ्यता के समय में पॉटरी जो है वह है, निश्चित है कि ऐसी पॉटरी एक पूरी साथ नहीं मिलती थी, उस सबको जोड़ा जाता है और जो हमारे विद्वान लोग हैं वो उसमें जोड़ने की प्रक्रिया जो है वह टूटा हुआ भाग मिलता है। तो ये जो पॉटरी बनाई गई, अब इस पॉटरी के ऊपर देखिए ये जो चित्र है, ये सारा चित्र जो है वह हाथों से किया हुआ चित्र है, ये सारा ये सारा देख रहे हैं ना, ये पैटर्न बना हुआ है, ये पैटर्न बना हुआ है, सब चित्र जो है वह हाथों से किया हुआ है। तो ये भी चित्र जो है वह हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो है वह हमें प्राप्त होता है। और इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वह था, लेकिन वैदिक जो है वह कल्चर का पीरियड था। वैदिक जो है वह क्या था, कल्चर का पीरियड था। तो कल्चर के पीरियड था, तो उसमें जो हमें पॉटरी जो है वह मिले हैं, जिसे हम पेंटेड ग्रे वेयर कहते हैं, तो उसमें भी हमें देखिए क्या है कि चित्र जो है वह उकेरे हुए अलग अलग प्रकार के, ये देखिए अलग अलग पैटर्न के, सारे जो है वह अलग अलग पैटर्न के चित्र जो है वह हैं। कोई भी जो है वह एक पैटर्न का चित्र नहीं है, सारे अलग अलग पैटर्न के चित्र जो है वह हमें प्राप्त होते हैं। इसके बाद यहां भी देखें तो यहां भी ये भी पेंटेड ग्रे वेयर है, जिसमें अलग अलग पैटर्न के चित्र जो है वह हमें मिलते हैं। देखिए ये है अलग पैटर्न, ये है अलग पैटर्न, ये है अलग पैटर्न, ये अलग पैटर्न, सब अलग अलग पैटर्न के ही चित्र जो है वह हमें प्राप्त होते हैं पेंटेड ग्रे वेयर के अंतर्गत में भी। और यज्ञ वेदी है तो देखिए इस यज्ञ वेदी में यहाँ हवन कुंड, ये प्रतीकात्मक चित्र है, ऐसा नहीं है कि मैंने वैदिक काल से कोई फोटो निकाला है, ऑब्वियस है। तो ये जो है वो प्रतीकात्मक चित्र है जिसमें जो है वह यहाँ पर क्या किया गया है, ज्यामितिक जो है वह इसका प्रयोग किया गया है। और ये भी जो है वह देखिए कि हवन कुंड है, और हवन कुंड में जो है वह यहाँ भी ज्यामितिक आकृतियां और कुछ फूल पत्तियां भी बनाई हुई हैं, ज्यामितिक आकृतियां और फूल फूल स्वास्तिक के चिन्ह हैं, ठीक है। इसके बाद यहां पर अब देखिए हवन कुंड है, तो हवन कुंड के साथ जो है वह यहां पर फिर से जो है वह क्या किया गया कि एक जो है वह ज्यामितिक आकृति जो है वह बनाई गई यहां पर ये, तो उसको उसकी साज सज्जा बाहर से भी की जाती थी और बाहर से साज सज्जा करके जो है वह इस प्रकार। तो ये आज का पैटर्न है, ये कहीं आज की तस्वीर है, लेकिन ये परंपरा कब से चल रही आ रही है, तो ये परंपरा वैदिक कालों से चली आ रही है। कोई ऐसा नहीं है कि वैदिक काल की तस्वीर है, वह परंपरा वहां से चली आ रही है जिसमें हम लोग देखते हैं कि ज्यामितिक पैटर्न जो है वह मिलता है। अब जैसे यहाँ यज्ञ वेदी है, तो ये देखिए जो है वह उसके समय में ये सर्किल है, तो ये सेमी सर्किल है, ये जो है वह स्क्वायर जो है वह शेप में है, ठीक है। और ये जो है वह कहा जाए तो ये है तो चतुर्भुज ही, लेकिन जो है वह एक अलग आकृति का चतुर्भुज। तो इस प्रकार के सारे जो है वह हम लोग कहें कि इस प्रकार की आकृतियां जो है वह वैदिक काल में प्राप्त होती हैं। अब देखिए धीरे धीरे जो है वह क्या हुआ कि साम्राज्यों का वैदिक काल के पश्चात अगर सिक्स सेंचुरी बीसी आते आते तक देखा जाए तो साम्राज्यों का विकास होने लगा। और जब साम्राज्यों का विकास होने लगा तो ऐसी स्थिति में राजा महाराजाओं का उदय हुआ, उनके सामंतों का उदय हुआ, उनके जो है वह अधीन जो है वह जो सेनापति हैं, सेनापति का, मंत्री का, ऐसे ऐसे देशी जो छोटे छोटे शासक हैं अलग अलग क्षेत्रों में, उनका भी उदय हुआ। ऐसी स्थिति में क्या हुआ कि इनके पास धन जो है वह अतिरिक्त थे, और अगर धन अतिरिक्त थे तो ये जो है वह कला को संरक्षण दे सकते थे। इसलिए चित्रकला के संरक्षक वर्ग का साम्राज्य के बनने से क्या हुआ कि चित्रकला के संरक्षक वर्ग का उदय हो गया, और ऐसी स्थिति में अब चित्रकला का विकास तीव्र गति से हुआ। जब संरक्षक मिलेगा तभी जो वह चित्रकला का विकास है वह तीव्र गति से जो है वह होगा। तो यहां अब संरक्षक समूह जो है वह प्राप्त होने लगे और इसलिए जो है वह चित्रकला का विकास है वह तेजी गति, तीव्र गति से हुआ। ईसा पूर्व जो है वह पहली सदी, यानी पहली सदी ईस्वी पूर्व के की घटना जो है वह देखें तो हम लोग देखते हैं कि चित्र चित्रकला के छह अंगों के विकास की सूचना जो है वह हमें मिलती है। और इसी जो है वह छह अंग, चित्रकला के जो छह अंग हैं, इसकी चर्चा जो है वह तीसरी सदी में एक पुस्तक लिखी गई थी। वात्सायन ने एक पुस्तक लिखी थी कामसूत्र। हालांकि यह यौन शिक्षा पर पुस्तक थी जो विश्व की पहली जो है वह पुस्तक है यौन शिक्षा पर कामसूत्र। उस कामसूत्र में भी जो है वह चित्रकला की जो है वह चर्चा है और कामसूत्र में चौसठ कलाओं की चर्चा की गई है, उसमें से एक कला जो है वह मानी गई है चित्रकला। और उस चित्रकला में कहा गया है कि चित्रकला के छह अंग होते हैं उसमें भी। अब ये छह अंग की चर्चा, इसका मतलब है ईस्वी पूर्व पहली सदी से मिल रही है और यहां तीसरी सदी यानी 400 साल बाद भी उस छह अंग की चर्चा है। आज भी हमें छह अंग की चर्चा मिलती है। तो ये छह अंग हैं क्या चित्रकला के, हम लोग इसको जानने का प्रयास करें। तो छह अंग क्या हैं? तो पहला अंग है जिसे हम कहते हैं रूप भेद यानी आकृति, चित्रकला में कैसी आकृति बनाई जाए ये। दूसरा जो है वो उसका प्रमाण, और प्रमाण का तात्पर्य है कि सही नाप और संरचना, यानी उसकी सही नाप, जैसे जो है वह एक व्यक्ति बनाना है, उसी चित्र में एक जानवर बनाना है, तो दोनों का क्या अनुपात हो। उसी जो है वह चित्र में जो है वह मान लीजिए एक वृक्ष बनाना है तो दोनों का क्या अनुपात हो, यह तो यह भी चित्रकला का अंग है। इसके बाद भाव, यानी चित्र से भाव जो है वह प्रकट होने चाहिए। तो चित्र से प्रस्तुत जो है वह भाव, चित्र से जैसे मान लीजिए मोनालिसा की painting की बात की जाती है तो उसकी स्माइल जो है वो उसका भाव है जो रहस्यमयी है। इसी प्रकार जो है वह जो भी चित्र बनाए जाते हैं तो उस चित्र के प्रस्तुतिकरण में भाव क्या है, यह भी उसका अंग है। फिर उसकी लावण्य योजना, लावण्य योजना में कलाकार क्या जो प्रस्तुति है, कलाकार किसी ठीक चीज को कैसे प्रस्तुत करता है, इसको इसको भी जो है चित्रकला का अंग माना गया। उसका सादृश्य विधान यानी चित्र की जो चमक है, चित्र में कितना ब्राइटनेस रखा गया, कैसे कैसे कलर का जो है वह यूज किया गया है, वह जो है वह इस पे के अंदर। और उसके बाद जो है वह देखिए वर्णिका भंग यानी रंगों का प्रभाव, विभिन्न जो रंग हैं उन रंगों के प्रभावों को जो है वह संयुक्त रूप से देखा जाए तो भी जो है वह ये चित्रकला के अंग के रूप में, तो ये चित्रकला के अंग जो है।
अब इसके बाद प्राचीन काल में ही अगर हम देखें तो अजंता में चित्रकला जो है वह बहुत विकसित हुई। अजंता की चित्रकला 200 ईस्वी पूर्व से लेके 700 ईस्वी तक, यानी लगभग 900 सालों तक उसमें जो है वह हमें कुछ न कुछ जो है वह अजंता में प्राप्त होता है मूर्ति कला में, चित्रकला में। लेकिन सबसे प्रमुख विकास जो हुआ है वह जो है वह देख देखा जाए तो गुप्तकालीन जो है वह, और गुप्तकालीन काल में जो है वह विकास हुआ है वह चौथी सदी से लेकर सातवीं सदी तक। अब इसकी जो विशेषता है इसमें जो है वो हम लोग देखें तो पशु पक्षियों के चित्र बनाए गए, फूल के चित्र बनाए, बनाए गए और जातक कथा का, चूंकि बौद्ध धर्म को प्रेरित था या अजंता की गुफा, इसलिए जातक कथा का जो है वह चित्र। और इसी समय प्राचीन काल में बौद्ध धर्म के अंदर जो है वह क्या हुआ तो चित्रों का बेहतर और खास करके भित्ति चित्र, भित्ति चित्र बहुत ज्यादा बनाए गए बौद्ध धर्म के अंदर। यही प्राचीन काल के अंदर अलग अलग जो मठ होते थे उन मठों में जो है वह चित्र जो है वह बनाए जाते थे और यह मठों में चित्र बनाने की परंपरा उस समय से लेकर आज भी है। आज भी आप सिक्किम के मठ में जाइए, आप अरुणाचल के मठ में जाइए, आप लद्दाख के मठ में जाइए, आप जो है हिमाचल के मठ में जाइए, तो वहां के बौद्ध भिक्षु आज भी चित्र जो है वह का बनाते हैं, चित्रों का प्रयोग करते हैं और प्राकृतिक रंगों से चित्र बनाते हैं। तो यह अपने आप में बड़ी अच्छी विशेषता परंपरा है जो उस समय से चली आ रही है। यह अजंता painting जो है वह, यानी अजंता काल में जो है वह painting की गई थी, जो गुप्तकालीन painting वह उस के, और यह भी जो है वह जातक कथा पर जो है वह आधारित painting जो है वह है, जो बहुत ही सुंदर जो है वह painting बनी हुई है उस काल की। इसके बाद ये भित्ति चित्र है, तो ये भित्ति चित्र जो है वह इस यही होता है भित्ति चित्र, जिसमें जो है वह एक पूरी तरीके से जो है वह कथानक जो है वह छोटे छोटे जो है वह चित्रों के माध्यम से, यानी इसमें लघु चित्रांकन होते हैं और उन चित्रांकन के माध्यम से जो है वह कहानियों को आगे बढ़ाया जाता है। तो ये भी जो है वह भित्ति चित्र का विकास जो है वह इसमें हुआ, जिसमें जैसे ये बुद्ध के पूरे जीवन को जो है वह इसमें दर्शाने का प्रयास किया गया है। अब देखिए प्राचीन काल में जो है वह इसके अलावा जो है वह देखा जाए तो राजप्रसाद, राजप्रसाद का मतलब है महल, महल में भी चित्रकला जो है वह विकसित हुई और साथ साथ मंदिरों में चित्रकला विकसित हुई। और खास करके दक्षिण भारत के मंदिरों में चित्रकला का विकास है वह बहुत बेहतर ढंग से हुआ, जिसमें हम लोग एक नाम मैं लेना चाहूंगा बृहदेश्वर मंदिर। बृहदेश्वर मंदिर की जो है वह पूरी छत पर, पूरी दीवारों पर चित्रकला जो है वह उकेरे गए। अब देखिए राजप्रसाद है तो राजप्रसाद में जो है वह निश्चित तौर पे जो चित्रकला बनेगा तो चित्रकला के अंदर जो है वह कई प्रकार के कथानक जो है वह होंगे। वहां हो सकता है कि स्त्रियों का चित्र बनाया जाए, पशु पक्षी के चित्र बनाए जाए, लेकिन मंदिरों में अगर चित्र बनाए जाते हैं तो मंदिरों में जो चित्र बनाए गए वह मूल रूप से जो है वह महाभारत की कथा या रामायण की कथा या पुराण से ली हुई कोई कथा, कोई पौराणिक कथा, यानी इन्हीं पर आधारित जो है वह मंदिरों में चित्र बनते हैं। और जबकि अन्य जो है वह राजप्रसादों में कई प्रकार के जो है वह चित्र जो है वो हमें प्राप्त होते हैं। और इसके बाद तब हम मध्यकाल की जो है वह बात करते हैं। प्राचीन काल के बाद जब भारत में जो है चित्रकला आगे बढ़ती है तो मध्यकाल में भी चित्रकला जो है वह विकसित होती है। और मध्यकाल काल में केंद्रीय सत्ता के अंदर जो है वह दो क्षेत्रों में चित्रकला का विकास हुआ। सल्तनत काल में भी चित्रकला देखी गई और जो है वह मुगल काल में भी चित्रकला देखी गई। हालांकि इस्लाम के अंदर चित्रकला जो है वह को प्रश्रय नहीं जो है वह देने की परंपरा है, वह इस्लाम की परंपरा के अनुसार नहीं है, फिर भी जो है वह शासकों ने चित्रकला का जो है वह विकास जो है वह जरूर किया। तो शासकों के अंतर्गत सल्तनत कालीन चित्रकला भी और मुगल चित्रकला शैली भी जो है वह हमें देखने को मिलती है। लेकिन केंद्रीय सत्ता के अलावा, केंद्रीय सत्ता में यह थी, केंद्रीय सत्ता के अलावा भारत के अलग अलग क्षेत्रों में कुछ क्षेत्रीय शासकों में या फिर कुछ स्थानीय संस्कृतियों के अंतर्गत, ग्रामीण संस्कृतियों के अंतर्गत चित्रकला विकसित होती रही। उनमें जो है वह हम लोग कुछ नाम लेना चाहेंगे, कुछ जो है वो बहुत ही प्रसिद्ध जो है वह नाम है, जिनमें हम लोग राजस्थानी शैली के अंतर्गत हम लोग कह सकते हैं कि जोधपुर शैली का विकास हुआ, तो जयपुर शैली का विकास हुआ, किशनगढ़ शैली का विकास हुआ और एटसेट्रा। मैं बता रहा हूं क्योंकि इतना ही नहीं है, इसमें बीकानेर शैली भी है, ठीक है, इसमें अजमेर शैली भी है, यानी कई शैलियां हैं। और इन सब सारी शैलियों पर जो है वह मैं अलग अलग से जो है वह कुछ ना कुछ वीडियो जो है वह जरूर बनाने का प्रयास करूंगा। सारी शैलियों पर, सारी शैलियों पर अलग अलग जो है वह वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। इसके बाद देखिए पहाड़ी चित्रकला शैली, और पहाड़ी चित्रकला शैली के अंतर्गत जो है वह जम्मू शैली है, तो हिमाचल शैली है। अब हिमाचल शैली संयुक्त है, इसके अंतर्गत में भी जो है वह चंबा शैली है, तो कांगड़ा शैली है, तो जम्मू शैली है, तो उसके बाद नागरकोट शैली है। यानी इस प्रकार की अलग अलग चित्रकला शैलियां पहाड़ी क्षेत्र में भी विकसित हुई हैं। सब पर जो है वह कोशिश करूंगा कि जो है वह कुछ ना कुछ जानकारी जो है वह दर्शकों तक पहुंचाने का प्रयास किया जाए। इसके बाद दक्कनी चित्रकला शैली, दक्कन यानी भारत के दक्कन क्षेत्र में भी चित्रकला शैली का विकास हुआ और उसमें हम तंजावुर शैली जी की बात करें, मैसूर शैली की बात करें, बीजापुर शैली की बात करें, ये सब शैलियां और एटसेट्रा, क्योंकि इसमें भी कई प्रकार की और जो है वह शैलियां विकसित होती हैं। इसके बाद जो है वह हम अगर उत्तर मध्यकाल की बात करें, ये तो मध्यकाल की बात हो गई, उन सभी मध्यकाल के जो है वह जितने भी नाम मैंने लिया है सभी पर, यानी मुगल कला पर जो है वह हो या सल्तनत काल पे हो, सब पर अलग अलग जो है वह वीडियो जो है वह निश्चित तौर पर बनाने का प्रयास करूंगा। इसके बाद मैं बता रहा हूं कि उत्तर मध्यकाल यानी मध्यकाल के बाद जो है वह जो चित्रकला विकसित होती है उसमें भी भारत में जो है वह दो प्रकार, दो जो है वह चित्रकला का विशेष तौर पे नाम मैं मेंशन करना चाह रहा हूं, और वह है एक सिख चित्रकला शैली और एक है पटना कलम शैली। हालांकि इसके अलावा मराठा में भी जो है वह चित्रकला का विकास हुआ। जो उत्तर जो है वह कहा जाए कि उत्तर मध्यकाल यानी मुगल काल के पतन के पश्चात जो है वह इन सब चित्रकला का विकास जो है वह हम लोगों को देखने को जो है वह मिलता है। अब जैसे ये मुगल paintings है, तो मुगल paintings में जो है वह छोटी छोटी आकृति के जो है वह मानव को जो है वह बनाया जाता था, दरबार का दृश्य जो है वह बनाया जाता था। इसके बाद जो है वह ये देखिए, ये भी जो है वह एक उत्सव का दृश्य जो है वह बनाया गया है, जिसमें भी छोटी छोटी मानव आकृतियां जो है वह बनी हुई हैं। ये भी मुगल painting है। अब ये जो है वह राजस्थानी painting है, राजस्थानी painting, तो सब में जो है वह प्रस्तुति अलग अलग। जैसे जो है वह मुगल painting में आंख छोटे होते हैं तो राजस्थानी painting में जो है वह आंख जो है वह नायक हो या नायिकाएं हो, आंख जो बनाए गए हैं उसके बड़े आंख जो है वह बनाए गए हैं। तो ऐसे ऐसे इस प्रकार से भिन्नता। इसके बाद जो है वह ये पटना कलम जो है वह शैली, जिसे हम कंपनी शैली भी कहते हैं, ये पटना कलम जो है वह शैली जो है वह बनाने का प्रयास किया गया है इसके अंतर्गत। और ये जो है वह मराठा दरबार की जो है वह एक painting जो है वह है, जो हम लोग कह सकते हैं कि 19वीं सदी में की painting है। अब इसके बाद हम लोग देखें तो आधुनिक चित्रकला शैली का जो है वह विकास होता है। और आधुनिक चित्रकला शैली का विकास मुख्य रूप से देखा जाए तो भारत में 19वीं तथा 20वीं सदी में जो है वह विकसित होता हुआ जो है वह दिखाई जो है वह देता है। और 19वीं 20वीं सदी में जिसमें राजा रवि वर्मा और अवनींद्र नाथ जो है वह ठाकुर आदि जो है वह प्रसिद्ध जो है वह होते हैं। अब ये सब जो है वह जो प्रसिद्ध जो है वह होते हैं, राजा रवि वर्मा, अवनींद्र नाथ ठाकुर, ये सब जो है वह प्रसिद्ध जो है वह हुए। और इनके अलावा और बहुत सारे कलाकार हैं, लेकिन सारे कलाकारों का नाम जो है वह नहीं यहाँ नहीं लिया जा सकता है, लेकिन निश्चित तौर पर यह प्रमुख कलाकारों में से जो है वह। और इसके बाद तब फिर जो है वह आती है हमारे यहाँ एक चित्रकला शैली, जिसे हम समकालीन चित्रकला शैली कहते हैं, जो आज के समय में मौजूद है, जो वास्तव में बीसवीं सदी में ही प्रारंभ हो गई थी और इक्कीसवीं सदी में जो है वह आज विद्यमान है। और इस काल में मुख्य रूप से संकेतात्मक चित्रकला शैली जो है वह प्रधान रही है। और ऐसा इसलिए रहा है क्योंकि समाज व्यक्तिवादी हो गया है और व्यक्तिवादिता का विकास जो है वह ज्यादा बेहतर जो है वह देखने को मिलता है। और इसी व्यक्तिवादिता के विकास के कारण जो है वह इस प्रकार की चित्रकला शैली का विकास अधिक देखा गया। तो क्या जो है वह भविष्य में फिर से चित्रकला का और विकास होगा? तो निश्चित तौर पर यह परिवर्तन का युग है और परिवर्तन हमेशा होते रहते हैं और परिवर्तन आगे भी निरंतर जारी रहेंगे, तो आगे भी रहेगा। अब आते हैं हम लोग कुछ चित्रकलाओं को देखते हैं। जैसे राजा रवि वर्मा के द्वारा जो है वह यह बनाया गया चित्र है, जिसमें शकुंतला जो है वह का दृश्य बनाया गया है, जो दुष्यंत को पीछे से जो है वह देखने का प्रयास कर रही हैं, अपनी सहेलियों के साथ जा रही हैं और जो है वह दुष्यंत को देखने का प्रयास कर रही हैं, इसी को दर्शन दर्शाया गया है। राजा रवि वर्मा ने ही जो है वह एक चित्र बनाया था जिसे जो है वह कहा गया है गैलेक्सी ऑफ म्यूजिशियंस, जो उस समय के संगीतकार हैं उन संगीतकारों को जो है वह एक साथ प्रस्तुत करने का प्रस्तुत प्रयास किया गया और उसी को नाम दिया गया गैलेक्सी ऑफ म्यूजिशियन, painting का नाम है। और ये जो है वह अवनींद्रनाथ टैगोर की जो painting है, जो शाहजहां के मृत्यु पर जो है वह उन्होंने चित्र बनाया था और ये जो है वह शाहजहां के मृत्यु पर चित्र बनाया। अवनींद्रनाथ टैगोर का ही एक बहुत ही फेमस चित्र जो है वह आ, माना जाता है और बहुत हमारे स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान में बहुत ही जो है वह फेमस हुआ और वह था भारत माता का चित्र। तो ये भारत माता का चित्र जो है वह बनाया गया है।
और ये जो है वह कहा जाए तो पट्टचित्र है जो आज भी जो है वह चलता है। अब जैसे जो है वह माँ दुर्गा के बारे में जो है वह यह बनाया गया है, जो माँ दुर्गा का पंडाल होता है उसी का यह पट्टचित्र है। ऐसे ही पट्टचित्र की परंपरा हम लोग देखें तो यह भी जो है वह पट्टचित्र है, लेकिन यह जो है वह उड़ीसा में जो है वह बना हुआ है पट्टचित्र। और ये जो है वह कॉन्टेम्पोररी painting है, जिसमें जो है वह संकेतात्मक जो है वह चित्रों को प्रदर्शित करने का प्रयास किया गया है। ये भी painting, ये भी जो है वह कॉन्टेम्पोररी painting है, ये भी जो है वह कॉन्टेम्पोररी painting है, जो आज के समय में जो है वह जिसे हम मॉडर्न आर्ट के रूप में भी जानते हैं। ये तो भारत में चित्रकला जो है वह इसी प्रकार जो है वह विकसित हुई। अब हम लोग इसमें चित्रकला के अंतर्गत इस प्लेलिस्ट में जब आगे जो है वह बनाएंगे तो इसमें से ही जो है वह कुछ जो है वह अन्य विशेषताओं के साथ जो है वह हम लोग फिर से जो है वह अगली श्रृंखलाओं को बनाएंगे। तब तक इस श्रृंखला में हम लोग यहीं तक रखते हैं। मैं anilkeshri आप सभी का धन्यवाद करता हूं। जय हिंद।